हेलो प्रेंज मैं दीपक आप सबको इलेक्रिकल दुनिया चेनल पर स्वागत करता हूं दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग वाइरिंग करना देखेंगे जैसे डियो एले स्टार्टर उसका वाइरिंग करना देखेंगे आज के वीडियो में और नेक्स्ट वीडियो में आ औहां पे कैसे कर रहा हूँ यारि कि मैं अभी पैनल के साइड में अभी आपको बताने वाला हूँ MCC पैनल के साइड में। मैं आपको PLC का भी करेक्शन बार ça बात में। और अभी PLC का कनेक्शन में करने वाला हूँ यह जो शिरिप आपको less and powerwired और कर लेंगे पर कंट्रॉल वारिंग जो है पुष्ट बसक्ट का उसको करने के लिए आपको पीछला वीडियो में देखना चाहिए या जी यह वीडियो देख लीजिए उसके बाद देखaking अगर नहीं देखे हैं तो और पहले अगर ओपुश बटन का कनेक्षन का विडियो आप जानते हैं देखें हैं उसको समझे हैं तो यह आपके लिए एजी होगा तो चलिए वीडियो को लास्ट तक बने रहेगा मैं इस वीडियो शुरू करता हूं तो जैसे मैं देख रहे हैं यह ड्रोइंग है ड्योल स्टार्टर का और इसके द्वारा मैं कनेक्शन करने वाला हूं जैसे यह पूरा कंट्रोल वाइरिंग दिया गया और यहां पर यहां पर लिखे और आपको करनेक्शन कैसे किया ठीक हूं तो जैसे मैं यह इसाक्रोफ केने क्रमियों और यहां पर यहां को दिखाफान वालों जैसे यह u तो आपको टर्मिनल्स नमर यह है, टर्मिनल्स नमर 123 फूर यह जो लिखा है, वो अगर टर्मिनल्स नमर का बात करें, तो 9 पे है और 10 का है, वो जो है stop button का है, जो यहां पे डिया गया है, push button को मैं पास से दिखा रहा हूं, ठीक है, तो 4 नमर और 5 नमर पे जो है stop button का मैं connection और छे और साथ नमर जो फेरूस नमर रहेगा जो टर्मीनस नमर गारों और बारों उस पे हम स्टार्ट का करने वाले हैं कनेक्शन ठीक है मैं बाद में आपको यह पूरा डीटियल में बताऊंगा इसका कंट्रोल वाइरिंग पावर वाइरिंग सब कुछ समझाने वाला हूं आज के वीडियो में सिर्फ मैं अभी कनेक्शन कर रहा हूं जिसके ओजर से मैं आपको सोचा यह ट्रोइंग जो है उसको देखके में बताता हूं ठीक है जैसे यहाँ पर फिरूल नमर याद कर लीजिए 5-6 स्टॉप का सोरी 4-5 स्टॉप का और 6-7 जो है स्टार्ट का है ठ टेक्टर लगा हुआ है एमसी भी लगा है रिले लगा है यही सब चीजे आपको दिखाऊंगा ड्रोइंग में भी और बात में आपको पेटिकली भी यह चीजे थोड़ा समझाऊंगा कहां पे क्या कैसा दिया गया जैसे अगर पावर वाइडिंग का बात करें इसका तो आ मैंने आर और वाई को जो कनेक्षन किया था इस्टॉप बटन में किया था और ब्लू और ब्लेक जो था यह स्टाट बटन के लिए था ठीक है तो यहां पर अगर देखेंगे जब टेस्टिंग भी होटा तो उससमade 살e시대 तो रोप कर दिया गया है कि जब इस्टॉप बटन लूप नहीं रहेगा उस समय अगर आप start भी करते हैं इसको प्रेस्क भी करते हैं तो ये start नहीं होगा फीडर इसका क्यों नहीं होता है इसका जब drawing में बताऊंगा उस समय आप देख सकते हैं और जब मैं control wiring आपको push button का जब मैं बताया था वहाँ पे भी समझाया हूँ तो य टेस्टिंग के लिए उससे में लूप लगाया गया था ठीक है तो जैसे फेरू लमर का मैं बात को तो चार पांच और छे और साथ यह है ठीक है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सब कुछ आपको फेरू लमर यहां पर देखने को मिल जाएगा ठीक है तो चार और मिला गया था तो उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद है आओगा और इस वीडियो से आप कुछ ना कुछ सीखे होंगे अगर कोई भी डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करिएगा चैनल पर नहीं होता है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जुरूर पेस करिएगा ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफीकेस मिल सके आपको सबसे पहले तो चलिए मिलेंगे किसी नेक्स वीडियो में ट्रप्ता के लिए जाएं दोस्तों